सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। investmentclasses में आज सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में, जिनमें आज के दिन काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आ चुका है। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर देखना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो सबसे पहले हम बात करेंगे K P R T technology limited के बारे में। सो K P R T take में आज के दिन इन स्टॉक में बहुत ही हैवी करेक्शन देखने को मिला है, लगभग बारह परसेंट के आसपास। लेकिन एग्जैक्टली अगर आप देखोगे बीच में स्टॉक लगभग सात सौ साठ तक भी आते हुए देखने को मिला था, यानी कि एक ही टाइम पे सडनली इन स्टॉक में स्टॉक में अठारह परसेंट स्टॉक हमें क्रैश होते हुए देखने को मिला था। अगर आप इसके पाँच दिन के ग्राफ को निकालोगे तो आपको बहुत ही बेटर तरीके से देखने को मिल जाएगा, जो कि आप देख पाएंगे। चलते चलते आज ही के दिन सडनली इन स्टॉक में हमें एक बहुत बड़े नोज डैप देखने को मिला। उसके बाद नीचे लेवल से थोड़ा बहुत हमें अच्छे खासे एक बाइंग देखने को मिला, जिनके चलते स्टॉक का जो ओवरऑल क्लोजिंग है लगभग बारह परसेंट के आसपास हमें नेगेटिव क्लोजिंग देखने को मिला। लेकिन बीच में स्टॉक जो गिरा था लगभग अठारह परसेंट के आसपास। और मैंने आपको मल्टीप्लाई टाइम बता चुका हूँ, कोई भी स्टॉक अगर फ्लैट चलते चलते अगर बहुत शानदार तेजी आता है, फिर बहुत ही शानदार गिरावट आता है, तो उसके पीछे का रीज़न को आप आइडेंटिफाई ज़रूर करना, उसके पीछे का कुछ ना कुछ रीज़न आपको देखने को ज़रूर मिल जाएगा। तो नो डाउट स्टॉक में जब इतने बड़े गिरावट हमें देखने को मिला तो इसके पीछे का जो रीज़न होगा वो नेगेटिव ही रीज़न होगा। सो चले आज के दिन जो इन स्टॉक में बाजार में फ्लैट परफॉर्मेंस होने के बाद भी इन स्टॉक में जो इतने बड़े गिरावट हमें देखने को मिल रहा है, सो इसके पीछे का रीज़न क्या है? सो चले इसके पीछे का रीज़न को ही हम पहले आइडेंटिफाई कर लेते हैं। सो इसके पीछे का रीज़न है दोस्तों Morgan Stanley. So Morgan Stanley ने इन स्टॉक के Kpit Technology के जो टारगेट है डाउनग्रेड कर दिया और आने वाले टाइम में इस लेवल से स्टॉक आपको फोर्टी फोर परसेंट से भी ज़्यादा आपको स्टॉक गिरते हुए देखने को मिल सकता है, जिनके चलते जैसे ही अपडेट आया वैसे स्टॉक में हमें अच्छे खासे स्टॉक गिरते हुए देखने को मिले लगभग अठारह परसेंट के आसपास। सो नो डाउट ये तो हमें पता चल गया जो स्टॉक में गिरावट हुआ उसके पीछे का रीज़न है कि मॉर्गन स्टैनली की कमेंट्री। लेकिन उन्होंने ऐसा कहा क्यों कि Kpit Technology जैसे कंपनी इतनी कंसिस्टेंसी शानदार नंबर दिखाने वाले कंपनी इस लेवल से स्टॉक आपको लगभग फोर्टी फोर परसेंट गिरते हुए देखने को मिलेगा। सो उन्होंने ऐसा कहा कि इसके पीछे का रीज़न क्या है। तो सबसे पहले हम चलते हैं इस न्यूज़ के ऊपर, इसके पीछे के रीज़न को हम सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं, उसके बाद हम अपना ओपिनियन रखेंगे कि क्या वाकई इन स्टॉक में इतनी गिरावट हो सकता है। अगर हो सकता है तो अगर आप इनके शेयर होल्डर हो और हाल ही में आपने इन्वेस्टमेंट किया तेजी देख के या फिर नॉर्मली जाके आपने कहीं से इनका नाम सुना होगा स्टॉक की, जाके आपने अभी अभी बाय किया, तो क्या इस गिरावट के देख के और इस न्यूज़ को देख के क्या आपको डरना चाहिए, आपको पैनिक होकर एग्जिट होकर निकल जाना चाहिए? सारे पॉइंट को हम डिटेल में ज़रूर कवर करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो उन्होंने ऐसा कहा क्यों, इस पॉइंट को हम कवर कर लेते हैं। सो, उनके पीछे का रीज़न है दोस्तों उनकी ग्रोथ, कंपनी की growth. JP Morgan Stanley expect कर रहे हैं कि आने वाले टाइम में दो, दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस तक Kpit जो ग्रोथ है उनकी ग्रोथ आपको बहुत अच्छे तरह से मतलब ट्वेंटी परसेंट के भी नीचे आपको ग्रोथ देखने को मिल सकता है, जिनके चलते कंपनी के आपको प्रॉफिट डाउन देखने को मिलेगा, प्रॉफिट डाउन देखने को मिलेगा तो ईपीएस डाउन देखने को मिलेगा। ईपीएस और आपको पता है जो स्टॉक की पी है उनको फॉर्मूला तो आपको पता ही है, ईपीएस ग्रो होगा तो ऑटोमेटिक स्टॉक आपको अप्स एंड डाउन करते करते आपको ऊपर ही जाते हुए देखने को मिल जाएगा। और जो उन्होंने ऐसा कहा कि आने वाले टाइम में इनकी ग्रोथ 2024 तक आपको 20% के भी नीचे देखने को मिल सकता है, उसके अगर आप एक, एक रीज़न की अगर आप बात करें तो इनके कॉम्पिटिटर यानी कि टाटा टेक्नोलॉजी आईपीओ। सो आपने हाल ही में देखा होगा टाटा टेक्नोलॉजी का आईपीओ हमें अनाउंसमेंट होते देखने को मिलेगा। तो जैसे ये बाजार में आईपीओ आ जाएगा, इनके चलते इन स्टॉक में भी, इस कंपनी में भी आपको, इस कंपनी की ग्रोथ में भी आपको थोड़ा बहुत स्लो डाउन देखने को मिल सकता है। ये मैनी जेपी मॉर्गन स्टैनली के ये स्टेटमेंट है, जिनके चलते इन स्टॉक के जो टारगेट है 44% के डाउनग्रेड उन्होंने टारगेट कर दिया। और अगर रुपीज़ के हिसाब से देखोगे तो लगभग 540 तक ये स्टॉक आपको आते हुए देखने को मिल सकता है। और अगर आप कंपनी के क्वार्टरली बेसिस नंबर को भी देखोगे, बेसिकली दोस्तों जेपी मॉर्गन स्टैनली यही कहना चाह रहे हैं, जो कंपनी है, जो Kpit Technology, जो Kpit कंपनी है, उसकी अगर आप ग्रोथ को देखोगे तो इतनी शानदार ग्रोथ दिखा रहे हैं, वो भी कंसिस्टेंसी। आप सेल्स को देखना 590 करोड़, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों, 622 करोड़, 650 करोड़, देन अगर बात करें 686 करोड़, 750 करोड़। उसके बाद किसी ने सोचा भी नहीं था कि सीधा 750 से स्टॉक कंपनी 900 के ऊपर सेल्स दिखाएंगे। और जो प्रॉफिट है आप सोच भी नहीं पाओगे कितने धाकर प्रॉफिट दिखाए। और मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, स्टॉक जब ये प्रॉफिट नंबर आया था लगभग 800 के आसपास स्टॉक थे, अभी कितने भी स्टॉक हाल ही में ट्रेड कर रहा था 950 के आसपास। मतलब स्टॉक बोल सकते हो कि 3 मंथ में 30% से भी ज़्यादा स्टॉक भाग चुका है, उससे भी ज़्यादा। तो ये चीज़ें बता दें दोस्तों। आप इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आ जाता है, जो जेपी मॉर्गन स्टैनली का वो स्टेटमेंट है, उसके पीछे का रीज़न ये है, जो कंपनी ने अपना खुद का जो उसने लेवल बनाया 900 के ऊपर, क्या इस लेवल को कंपनी बीट कर पाएगा? कितनी बार बीट करेंगे? चलो मान लेते हैं कि 900 करोड़ के जो पिछली बार कंपनी ने सेल्स दिखाया, मान लेते हैं कि 1000 करोड़ के इस बार भी दिखा देते हैं, मान लेते हैं। उसके बाद क्या उसके बाद भी वो 1000 करोड़ के सेल्स को मेंटेन रख पाएगा? उसके बाद अपने एक्सपेंस को कंट्रोल करके क्या लगातार वो अपने जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है देख पाएंगे एक सौ, एक सौ पंद्रह, एक सौ इक्कीस, एक सौ तैंतीस, वन थर्टी एट, देन के बाद वन सिक्सटी सेवन, क्या इस बार भी इसको बीट कर पाएगा? अगर इसको बीट कर देता है क्या बाजार उस नंबर को अप्रिशिएट करेगा? क्योंकि बाजार तो ये मान के चलेंगे ना कि कंपनी इस बार इससे अच्छा नंबर दिखाएगा। चलो इससे अच्छा नंबर वो कंपनी दिखा भी देता है, उसके बाद नेक्स्ट जो कंपनी के क्यू वन के नंबर रहेंगे, क्या उसको भी क्या कंपनी क्वार्टर ऑन क्वार्टर उसके बाद भी वो कंपनी नंबर अपने क्वार्टर, हर क्वार्टर के कंपनी अपने नंबर को क्या मेंटेन कर पाएगा? ये भी देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और जेपी मॉर्गन स्टैनली के स्टेटमेंट यही है कि कंपनी लगातार जो अपना जो टॉप बना के रखे है अपने सेल्स के हिसाब से, आपके नंबर के हिसाब से, कंपनी आने वाले टाइम में ये चीज़ें वो मेंटेन नहीं रख पाएगा, जिनकी चलते स्टॉक में आपको एक बहुत ही हैवी स्टॉक में आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है। और उन्होंने जो स्टॉक का टारगेट दिया 540 तक, यानी कि 44% के गिरावट के, सो इसके पीछे का रीज़न ये है कि कंपनी जो लगातार अपने टॉप बनाते ही जा रहे हैं सेल्स के हिसाब से, कंपनी के परफॉर्मेंस के हिसाब से, आने वाले टाइम में ये अपना परफॉर्मेंस मेंटेन नहीं रख पाएगा। क्योंकि नो डाउट कभी ना कभी तो स्टॉक में मतलब अपने परफॉर्मेंस में थोड़ा बहुत आपको कॉम्प्रोमाइज़ या थोड़ा बहुत आपको डाउनफॉल देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो क्या इस न्यूज़ के चलते जितने भी लोगों ने Kpit में हाल ही में इन्वेस्टमेंट किया है, उनको पैनिक करने की जरूरत है? तो पैनिक करने की तो आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, भले अपने स्टॉक को टॉप पे क्यों ना बाय किया हो 950 के आसपास।
अगर आपका विजन लॉन्ग टाइम का तो। लेकिन एक पॉइंट तो मैं ज़रूर बताना चाहूँगा जेपी मॉर्गन स्टैनली की तरफ से, और वो है दोस्तों इनके कमेंट्री, यानी कि उनके उनके रिपोर्ट। वो जब भी कोई रिपोर्ट पब्लिश करता है तो उसमें से आप देखना दस में से कभी सात या आठ बार रिपोर्ट हमें सही जाते देखने को मिलेगा। हाल ही में आपने देखा होगा, सही बोलते हैं हम ऐसा नहीं बोल सकते कि डायरेक्टली उसी लेवल तक। हाल ही में आपने देखा होगा जेपी मॉर्गन स्टैनली ने टाटा एलेक्सी के ऊपर भी एक अच्छे खासा प्रिडिक्शन करते हुए देखने को मिला था कि स्टॉक लगभग आपको तीन हज़ार सात सौ तक आते देखने को मिल सकता है, सिक्सटी परसेंट आपको गिरते हुए देखने को मिल सकता है, सिक्सटी परसेंट। तो इतना तो नहीं है, बट स्टॉक में एक हैवी गिरावट भी हमें देखने को मिला। और उसके पीछे का रीज़न भी ये था कि कंपनी जो लगातार अपना सेल्स, अपना जो टॉप बनाते जा रहे हैं, टॉप बनाते जा रहे हैं, कभी ना कभी उस चीज़ को वो कभी ना कभी उनके सेल्स में, उसके नंबर में आपको एक डाउनफॉल देखने को मिलेगा, जिनके चलते वो गिरावट आपको, उनके इम्पैक्ट आपको स्टॉक प्राइस में भी देखने को मिल जाएगा। और सेम पैटर्न हमें Kpit Technology stock में भी देखने को मिल रहे हैं, जो कि आप देख भी पा रहे होंगे। स्टॉक एकदम टॉप पे और बहुत ही शानदार रिटर्न बना के दिया है। तो क्या कंपनी इस बार भी जो पिछली बार जो नंबर दिखा क्या उसको मेंटेन रख पाएगा? अगर ऐसा नहीं होता है और बाजार को वो नंबर अच्छे नहीं लगता है तो स्टॉक में माइट भी बहुत ही आपको एक अच्छे खासी गिरावट भी होते हुए देखने को मिल सकता है। लगभग ट्वेंटी थर्टी परसेंट तो आपको ईजिली गिरावट देखने को मिल जाएगा, क्योंकि एक रीज़न बन जाएगा जिन्होंने यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे जिन्होंने अच्छे खासे पोजीशन अपना बनाया या फिर अच्छे खासे जिन्होंने इन्वेस्टमेंट किया, उनको एक रीज़न बन जाएगा अपना प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए। तो प्लीज़ इस न्यूज़ के चलते पैनिक मत होना अगर आपका विजन लॉन्ग टाइम का। हाँ, मैं पहले भी बता चुका हूँ, अभी भी इतना ही कहना चाहूँगा, सिर्फ इन्होंने टारगेट दी इसके चलते नहीं बोल रहा हूँ कि कंपनी में अगर किसी को इन्वेस्टमेंट करना ही है तो स्टॉक एकदम टॉप पे, क्यू फोर के नंबर देख लेना या फिर स्टॉक में एक अच्छे खासा गिरावट हो जाए जो कि कभी ना कभी होगा ही होगा, उसके बाद चाहो तो अपना डिसीजन ले सकते हो। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा so Affle India limited. So अगर आपको जाना ही है, सोच रहे हो कि आपको रिस्क लेना ही है, एक small cap mid cap company में जाना ही है और ग्रोथ भी शानदार चाहिए, तो आप डेफिनेटली इनके बारे में स्टडी कर सकते हो। क्योंकि ये स्टॉक बहुत ही शॉर्ट पीरियड में एक अच्छे खासे रिटर्न देने के बाद एक अच्छे खासे हमें गिरावट देखने को मिले, लगभग एग्जैक्टली देखोगे थर्टी फाइव परसेंट के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। यही दोस्तों ये करेक्ट टाइम होता है। साथ ही साथ ये गिरावट कोई ऐसा फर्स्ट टाइम नहीं दिखा है, इससे पहले स्टॉक ने चार चार बार ऐसे गिरावट देखा, तीन तीन बार और इसको लेके चार बार, तो फोर्थ टाइम ऐसे करेक्शन दिखा चुका है। कंपनी कोई खत्म होने वाली है नहीं, ऑनलाइन वाले कंपनी। और इनके मैनेजमेंट के हाल ही में कमेंट्री आया था जिसको मैंने कवर भी किया था कि कंपनी के जो इस बार क्यू फोर के नंबर रहेगा वो आपको मतलब quarter on quarter year on year दोनों बेस पे आपको बहुत ही अच्छे देखने को मिल सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो स्टॉक में जो गिरावट हुआ उसमें आपको एक बहुत ही शानदार कमबैक देखने को मिल सकता है। और मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब भी स्टॉक में गिरावट होता है वो ज़्यादा देर तक उस लेवल तक वो रहता नहीं है, जैसे क्योंकि कंपनी के परफॉर्मेंस इतना स्ट्रॉन्ग होता है, जिस कंपनी के परफॉर्मेंस बहुत शानदार होता है ना, वो स्टॉक आपको ज़्यादा देर तक उस लेवल तक यानी कि नीचे आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप बाय नहीं करोगे तो कोई ना कोई बड़े इन्वेस्टर आपको बाइंग करते हुए देखने को मिल जाएगा, जिस पे स्टॉक में आपको कमबैक देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपके पास है नहीं तो आप चाहो तो इसके बारे में थर्टी परसेंट की गिरावट में आप बिना रिजल्ट देखे भी, अगर आपका विजन लॉन्ग टाइम का है, ऐसा नहीं फ़र्क नहीं होना चाहिए कि आपने अभी बाय किया और कंपनी के नंबर थोड़ा सा डिसअमाउंट आया और कंपनी के नंबर मतलब बाजार को वो नंबर अच्छे नहीं लगे और स्टॉक में तेज़ी नहीं आया और आप ऐसा सोच रहे हो कि अभी आपको रिटर्न चाहिए, तभी जाके आपको दिक्कत हो सकता है। अगर हाँ अगर आप तीन साल पाँच साल या लॉन्ग टाइम के लिए टाइम देने के लिए रेडी हो और आपको एक ग्रोथ वाले स्टॉक चाहिए कि आपको आपके पास चार गुना पाँच गुना होना चाहिए कुछ सालों में, तो आप डेफिनेटली इन स्टॉक के बारे में ज़रूर विचार कर सकते हो। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो emudhra limited. So emudhra limited की अगर हम बात करें सो आज के दिन आप देख पाएंगे स्टॉक में हमें एक अच्छे खासे तेजी देखने को मिला लगभग छः परसेंट का पास। लेकिन दोस्तों बिल्कुल भी ट्रैप मतलब ट्रैप मतलब क्या है, फ्रेश बाइंग और एवरेज बिल्कुल भी मत करना, खास करके जिन्होंने इस तेजी देख के पार्टिसिपेट किया, ऐसे गलती मत करना दोबारा। ना ही आपने टॉप बाय किया और आपके पोर्टफोलियो में चालीस चालीस परसेंट स्टॉक गिरावट दिखा रहा है, जाके एवरेज कर लो, ऐसे गलती मत करना। अगर आपको एवरेज करना ही है, अगर कोई अच्छी स्टॉक आपके पास है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी और हिस्ट्री बहुत कमाल की है, उनके बिजनेस मॉडल बहुत कमाल किया है, तो ऐसे स्टॉक में आप एवरेज करो। हर स्टॉक आपको गिरावट ही देते हुए देखने को मिल जाएगा। ऐसे स्टॉक में मत करना दोस्तों कि स्टॉक गिरता जाओ और एवरेज करते जाओ, ऐसा गलती मत करना। स्टॉक हो सकता है कि एक दो साल तीन साल कम बैक ना भी करे, क्योंकि कंपनी अभी अभी लिस्टिंग हुआ और जो भी कंपनी अभी भी लिस्टिंग हुआ उसका चार्ट पैटर्न आप देख पा रहे हैं तेजी फिर डाउनफॉल, उसके बाद एक डेढ़ साल तक वो फ्लैट ही दिखा रहा है। तो ऐसी गलती मत करना। अगर आपको फ्रेश बाइंग करना ही है तो अच्छे अच्छे स्टॉक आपको डिस्काउंट में मिल रहे हैं, उनको चाहो तो आप एवरेज कर सकते हो और ऑलरेडी आपके पास है। अगर आपके पास नहीं है तो फ्रेश बाइंग करने के बाद भी आप विचार कर सकते हो। सो वीडियो इतना ही, कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।